Type of visa, आज हम सीखेंगे कि कितने टाइप के visa होते हैं। सबसे पहले तो समझते हैं कि visa क्या होता है। Visa सिंपल सा मतलब होता है परमिशन। आपको किसी भी कंट्री में जाना है तो आपको क्या लेना होगा? परमिशन। उसी परमिशन को हम क्या बोलते हैं? Visa. बिना visa के हम किसी और कंट्री में नहीं जा सकते। लेकिन visa लेने से भी पहले एक रिक्वायरमेंट होता है Passport का। तो सबसे पहले आपको Passport लेना होता है। Passport ले लिया, उसके बाद जिस कंट्री में आपको जाना है उस कंट्री के visa के लिए अप्लाई करना होता है। Visa मीन्स वहाँ का परमिशन अप्लाई करना पड़ता है। एक बार परमिशन मिल गया मीन्स visa मिल गया तो आप उस कंट्री में जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ visa के टाइप, मतलब कितने टाइप के visa होते हैं। स्टार्ट करते हैं। पहला टाइप है Employment Visa. नाम ही बता रहा है काम क्या है। एम्प्लॉयमेंट मतलब आपको कहीं जॉब करने जाना है तो Employment Visa. तो यहाँ पे लिखा है रेलेवेंस क्या है कि highly skilled individuals intending to take up employment, जिसको एम्प्लॉयमेंट के लिए जाना है वो Employment Visa के लिए अप्लाई करेगा। नेक्स्ट है Business Visa. बिजनेस मीन्स अब जिसको बिजनेस करने जाना है, इसका रेलेवेंस है कि visiting India for a business purpose, जिनको इंडिया में आना है बिजनेस करने के लिए उनको Business Visa लेना पड़ेगा। इसका ड्यूरेशन होता है, Employment Visa का ड्यूरेशन फाइव ईयर्स है, एक्सटेंडेबल है, इसको मतलब और ज़्यादा टाइम के लिए भी ले सकते हैं। Business Visa का भी ड्यूरेशन फाइव ईयर्स का है, लेकिन इसको भी एक्सटेंड कर सकते हैं। थर्ड visa है Project Visa. मीन्स अगर आप कोई पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे काम करना चाहते हैं, जैसे पावर या स्टील सेक्टर में, तो उसके लिए आपको Project Visa लगेगा। ये वन ईयर का मैक्सिमम ड्यूरेशन होता है या फिर actual duration of the project, एक साल या फिर उस प्रोजेक्ट में जितना समय लगे उतने समय के लिए आपको visa मिलेगा। नेक्स्ट है Entry Visa. अब Entry Visa क्या होता है? जैसे मान लीजिए कि कोई इंडिया में आ रहा है एम्प्लॉयमेंट के लिए और साथ में अपनी फैमिली को भी लाना चाहता है, तो उसके लिए उनको Entry Visa लगेगा। तो Entry Visa का रेलेवेंस है for accompanying families of foreign nationals, means किसी फॉरेन नेशनल को इंडिया में आना है फैमिली को साथ में लेके, तो उनको Entry Visa लगेगा। इसका भी मैक्सिमम ड्यूरेशन फाइव ईयर्स का होता है, ये भी एक्सटेंडेबल है इंडिया में। फिफ्थ है Tourist Visa, मीन्स घूमने के लिए, टूरिज्म पर्पज़ के लिए Tourist Visa लगेगा। थर्टी डेज़ का मिलता है और ये एक्सटेंडेबल नहीं होता है। नेक्स्ट है रिसर्च visa. रिसर्च मीन्स नाम ही बता रहे हैं अभी क्या काम है कि वही एक्चुअली हर एक visa के नाम से ही आप समझ जाओगे कि कौन सा किस काम के लिए। तो रिसर्च visa क्या होता है, कोई स्कॉलर लोग होते हैं जिनको रिसर्च करना होता है एजुकेशन फील्ड में या फिर किसी भी फील्ड में अगर रिसर्च करना है तो उनको ये रिसर्च visa लगेगा। ये भी फाइव ईयर्स तक का मिलता है मैक्सिमम ड्यूरेशन, ये भी एक्सटेंडेबल है। एक होता है Transit visa. ये अलग टाइप का visa, मीन्स आपको इंडिया में नहीं आना है, कहीं और जाना है, लेकिन आपको इंडिया के थ्रू जाना है, मीन्स इंडिया होते हुए जाना है। मान लीजिए श्रीलंका जाना है किसी चाइनीज़ को, अब चाइनीज़ को श्रीलंका जाना है तो मान लीजिए उसको अब इंडिया होते हुए श्रीलंका जाना है तो उसको Transit visa लेना पड़ेगा, मीन्स सफ़र करने के लिए वीज़ा, इंडिया में रुकना नहीं है, इंडिया से आगे निकल जाना है। तो इसका रेलेवेंस है कि ट्रैवलर्स पासिंग थ्रू इंडिया, ये पंद्रह दिनों के लिए होता है जो नॉट एक्सटेंडेबल है। नेक्स्ट है कॉन्फ्रेंस, अगर कोई कॉन्फ्रेंस हो रहा है, इंटरनेशनल सेमिनार्स, तो उसके लिए Conference Visa, इसका मैक्सिमम ड्यूरेशन जितने टाइम तक कॉन्फ्रेंस चलेगा। नेक्स्ट है मेडिकल वीज़ा, अगर कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट करवाना है तो उसके लिए होता है मेडिकल वीज़ा। तो ये था कुछ type of visa. So thank you, thank you very much for watching.